हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल आज हम लोग मनो विज्यान इस्पिसल 15 प्रशनों की जो उमारे सीरीज चल लही थी उसका हम लोग पार्ट 3 कंप्लेट करेंगी जिसमें हम लोग 50 most important question पढ़ेंगे और यह जितनी भी सिच्छक भरती एक्जाम होती है कोई भी मतलब सिच्छक भरती की एक्जाम होई सभी के बेहाद मात्पूर है और अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें चले देखते हैं यहाँ पर question पूछा गया आपसे अब देखो इसके 100 question complete हो गए थे अब यहाँ पर 101 number question पूछा गया है सिच्छण अधिगम की सूचना प्रक्रिया information process जिस अधिगम सिधान से सम्दित है वह है तो जो सिच्छण अधिगम की सूचना प्रक्रिया है या कौन से सिधान से सम्दित है तो इसका एंफर हो जाएगा संग्यानातमक सिधान से किसे सम्दित है संग या नातमक सिद्धान से संबंदित है और इस सिद्धान के प्रतिपादे कौन थे जीन पियाजे थे कौन थे जीन पियाजे थे ये भी आपको नोट करना है अब यहाँ पर दूसरा question पूछा गया है सीखने की प्रक्रिया में विद्यार्थियों दोरा की गई तुरुटियों के संबंद में आपकी द्रफ्टि से निम्द लिखित में से कौन कतन फरोत्तम है तो तुरुटियों के बारे में सबसे जो उचित कतन है तुरुटिया दिगम पर क्रिया का भाग है बच्चे जो होते हैं तुरुटियों की माध्यम सही सीखते हैं तो यहां पर भी आपफन बिल्कुल ही सही हो जाएगा देखते एक ला कोस्टन नेफ्ट कोस्टन पूछा गया है प्रेयास्वत्रुटि किस नियम पर आधारित है तो प्रेयास्वत्रुटि जो है वह बहु अनक्रिया नियम पर आधारित है और प्रेयास्वत्रुटि किस शिद्धान किम ने दिया था था थान डाइक ने दिया था और जो बहु अनक्रिया का नियम है ये भी जो थांडाइक ने दिया था जो सीखने के जो पांच गौर्ड नियम बताया थे थांडाइक ने उसी में से एक ये भी है अगला कोश्चन पूछा गया है सिच्छा मनो विज्ञान के संदर में सरवादिक उपियुक्त कथन है तो सरवादी कुपिक तो कहते हैं सिच्छा मनोविज्ञान की सिच्छा के छेतर में एक साखा है अब नेफ्ट कोशन पूछा गया है आ बासा तीन सिच्छार्थी अंग्रेजी पढ़ते हैं जिनके अलग-अलग लच्छ है आ जो है विशार रोचक है वो भावी जीवन में काम आएगा बा जो है कच्छा में पहला इस्थान प्राप्त करना है और जो साह है परिच्छा उतीन होने वाले गेट प्राप्त हो जाएं अब यहां पर बताएगा निस्पादन निस्पादन उपेच्छा और निपुड़ता का सही क्रम बताएगे तरहां पर जो है निस्पादन निस्पादन उपेच्छा और निपुड़ता जो सही क्रम हो जाएगा वो हो जाएगा बासा आ सबसे पहले हो जाएगा कच्छा में पहला इस्थान प्राप्त करना है उसके बाद परिच्चा उत्तीन होने वाले ग्राट जो की रेट है वो प्राप्त हो जाए और फिर उसके बाद बिसेर रोचे कहे हुआ भावी जीवन में काम आएगा बाल केंदिर्स फिच्छा के लिए किस मनों वैग्यानिक ने फिच्छा फास्थियों का ध्यान केंदिर्द किया था तो वो किया था रूसों ने किसने रूसों ने किया था अंतर द्रफ्टी अधिगम परिणाम है अंतर द्रफ्टी अधिगम परिणाम है समग्ग्रा कृति प्रत्यच्छी करण का सारी इरिक परिवर्तन के लिए जिन सब्दों का प्रयोग किया गया है उसको अभी वरद्धी कहते हैं क्रिया प्रफूत मुक्यता बल देता है पुनर बलन पर किस पर बल देता है पुनर बलन पर और क्रिया प्रफूत का जो है फिदान जो नियम दिया गया था वो दिया गया था इसकिनर के दो आरए किसके दोरा इसकिनर के दोरा समा वेची सिच्छा के संदर में बासा सिच्छन के लिए अनिवार है तो समा वेची सिच्छा के संदर में बासा सिच्छन के लिए अनिवार चीज है बिबिन परकार की गतिविधियों का उप्योग कराना क्रिया प्रफूत अनकूलन में पुनर बला निर्भर करता है आई कूलन में पुने अनुकूलन में पुने बरन नियुन्ब करता है अनुक्रिया की प्रक्रती पर विभिनित्ता का नियमप्रतिपादित किया था डार्विन ने , dh Engineering से शीकने वाले बालकों के लिए अधिक उप्यों की सिध्धानत है кажется ॥ान्डायिक का सिद्धान्त जो बच्चे धीमिकत से सीखते हैं उनके लिए जो थान्डायिक का सिद्धान बहुत वीपयोगी सिद्धान्त है निम्नलिकित में से 1912 में किस संपरदाय का प्रतिपादन हुआ 1912 में किस संपरदाय का प्रतिपादन हुआ था गिफ्टाल्ट संपरदाय का और इसके प्रतिपादन कौन थे वर्दी मर थे कौन थे वर्दी मर थे और इनके साथ में जो है इनके साथ में कौन कौन थे इनके फयोगी कोलर और कोफका थे इनके सहोगी थे निम्न में से किसमे एच्छी के विवार उसके प्रड़ामों से सकतिसालि वर कमजोर होता है तो यह होता है क्रिया प्रफूत में जेम्फ ड्रेवर ने मनो विज्ञान को किस परकार का विज्ञान वाणा है क्या माना है सीखने का करना कौन से 25 से समंदित है सीखने का करना जो है समंदित है सीखने का गतिक छेत्र सीखने का गतिक छेत्र निम नलिखित में से चिमपांजीयों पर प्रयोक किसके द्वारा किया गया कोहलर के द्वारा किसके द्वारा कोहलर के द्वारा बच्चों के संग्यानातमक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहां परिभाफित किया जाफ रकता है तो इसका एमफर हो जाएगा विद्ध्याले एवम कच्छा में अगला कोशन है एक सिच्छक के लिए सबसे महत्पूर्ण क्या है विद्ध्यार्थियों की कटनाईयों को दूर करना विद्यार्सियों की कठनाईयों को दूर करना गेट्स के लुसर अनुभावदरा विवहार में परिवर्तन ही क्या है शीखना है शीखने के पठार के निराकरण के लिए क्या नहीं करना चाहिए उसे दंडित नहीं करना चाहिए बच्चे को जो है दंडित नहीं करना चाहिए जिस वक्रेखा में प्रारम में सीखने की गति तीवर होती है और बाद में यह क्रमसा मंद होती जाती है उसे कहते हैं उसे कहते हैं उन्न तोधर वक्र का कहते हैं उन्न तोधर वक्र कहते हैं अनुबंधन की प्रक्रिया में प्रथम सोपान निम्न लिखित मेंसे कौन सा है तो अनुबंधन की प्रक्रिया में प्रथम सोपान होता है उतेजना क्या होता है उतेजना निम ने लिखे थे मैंसे कौन सी दसा ध्यान को आकर्षित करने की आंतरिक दसा नहीं है तो ध्यान को आकर्षित करने की आंतरिक दसा कौन सी नहीं है उद्धीपन की इस्तिति नहीं है अगला कोश्चन पूछा गया है सम्वेग की उत्पत्ति से होती है तो सम्वे की उत्पत्ति होती है मूल प्रवत्तियों से किस से होती है मूल प्रवत्तियों से होती है और मूल प्रवत्तियों के जनक माने जाते है मैग डूगल कौन माने जाते है मैग डूगल माने जाते है और इन्होंने कितने प्रकार की मूल प्रत्य बताई थी तो 14 प्रकार की मूल प्रत्य बताई थी अगला कोशन है अभी प्रेरणा के लिए अक्सर सब्द का भी प्रयोग किया जाता है तो अभी प्रेरणा के लिए अक्सर कौन से सब्द का प्रयोक किए जाता है तो इसका एमफर हो जाएगा आवसक्ता सब्द का बच्चों में समवे गात्मक समा योजन प्रभावी होता है व्यक्तित निर्माण में, कच्छा सिच्छण में, पनुसासन में तो इसका एमफर हो जाएगा ये सभी में जो है समय गात्मक्स अमावेजन प्रभावी होता है। अधिगम के प्रक्रम में अभी प्रेरण क्या है? नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुज का फ्रेजन करता है। अगला कोशन है, एक छात्र के अधिगम पर उसकी आर्थक इस्तिति का किस प्रकार प्रभाव पड़ता है। तो एक छात्र के अधिगम पर उसकी आर्थकी इस्तिति का जो है किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता है। चाहे वो छात्र अमीर हो या फिर गरीब हो। नेफ्ट कोचन यहां पर काम की प्रवत्ति पर सबसे अधिक बल किस मनों वेग्यानिक ने दिया था। काम की प्रवत्ति पर सबसे दिख बल दिया था सिगमंड फ्राइड ने किस ने दिया था सिगमंड फ्राइड ने तत्परत्तक नियम अधिकम का किस प्रकार का नियम है तो तत्परत्तक जो नियम है अधिकम का मुख नियम है और तत्परत्तक नियम किस ने दिया था था थांडाइक के अधिगम नियम में सरवाधिक प्रधानता किसको है तो थांडाइक के अधिगम नियम में सरवाधिक प्रधानता है वो है अभ्यास को किसको है अभ्यास को अगला कोशन पूछा गया है अधिगम को ठोच सिद्धान्त किस मनोवा ग्यानिक द्वारा दिया गया जो अधिगम को ठोच सिद्धान्त है या दिया गया था थांडा एक द्वारा किसके द्वारा थांडा एक द्वारा निम्न लिकित में से किसके अनकरण से बालक नया ग्यान प्राप्त करता है सिचकों के अनकरण से, दोस्तों के अनकरण से, माता पिता के अनकरण से तो इसका इंफर हो जाएगा उपरोग तो सभी के द्वारा जो है इनकी सेब की नकल करके जो बच्चा है नए ग्यान प्राप्त करता है अज पफ्टता के नियम में विचार होते हैं अज पफ्टता के नियम में कैसे विचार होते हैं इस पफ्ट विचार होते हैं नेफ्ट कोशन है सन 1889 में वुंट ने किस विदी को वेवहारिक प्रयोग के रूप में आरम किया था तो विल्यम मुंट ने जो प्रयोग आतमक विदी को आरम किया था कब किया था 1889 में कहां भी किया था जर्मनी में किया था ये तो आपको याद रखना है अगला कोश्चन है अनुभाव एवं प्रसिच्चन द्वारा वेवहार में परिवर्तल लाना क्या कहलाता है अधिगम क्या कहलाता है और अधिगम का मतलब होता है सीखना नेट्ट कोश्चन है निमने लिकित में से आदत कैसी होती है पूर्व अन्भवों की पुनरावरत्ती होती है ग्यानात्मक अधिगम गामक अधिगम सम्वेदनात्मक अधिगम क्या है अब यहां पर पूँचा गया ग्यानात्मक अधिगम गामक अधिगम और सम्वेदनात्मक अधिगम क्या है तो यह क्या यह अधिगम के प्रकार है अधिगम के प्रकार है नेफ्ट कोजन यहां पे पूछा गया है बिया पिस्किनर का टेटो फोन किसका आकलन करता है किसका व्यक्तित फोन करता है प्रसिद्ध मनो वैग्यानिक एन एक क्राउडर किस प्रकार के अनुदेशन के जनक थे उसके बाद question पूछा गया है साइमन बीने केंसार बुद्धी क्या है पैचानने तथा सुनने की सकती बुद्धी है अगला कोशन यहां पर पूँचा गया है किस प्रकार के एक अधाबिका बच्चों को बेहतर समस्या समाधान करता बनने में सहायता कर सकती है तो किस प्रकार एक अधाबिका है बच्चों को बेहतर समस्या समाधान करता बनने में सहायता कर सकती है तो इसका इंफर हो जाएगा बच्चों को विवित प्रकार की समस्या को समाधान करने के मौके देना तथा हल करते समय सहायता करना चात्रों के बीच व्यक्तिकत भेद सामिल करने का आधार हो सकता है चात्रों के बीच व्यक्तिकत भेद सामिल करने का आधार हो सकता है शिच्छन के कई तरीके, आकलन के कई तरीके तुसका एमफर हो जाएगा फ़ट और फिकन दोनों ही अगला कोश्चन है व्यक्तित्ट के विकास में महत्पूर्ण भूम का निभाता है तो अनुवान सिक्ता और पर्यावरण के जो मिश्ण है वह व्यक्तित्ट के विकास में महत्पूर्ण भूम का निभाता है नेफ्ट कोचन है बाह अभी प्रेरणा में सामिल है प्रसंसा और दोसा रोपण, प्रतिसपरधा, पुरसकारोधन या परिणामों का ग्यान, तो इसका एमफर हो जाएगा, बाई अभी प्रिणा में ये चारों चीजे जो है, सामिल होती है, अगला कोशन पूछागा यहां पर, रेवेन का प्रगत सील साचा, आर्पिम परिच्ण, परिच्ण का उधारण है, तो जो आर्पिम परिच्ण वा किसका उधारण है, संक्रती मुक्त बुद्धिलबधां का उधारण है, किसका उधारण है, संक्रती मुक्ति बुद्धिलब दंग का उदाराण है और यहीं पर पूछ लिया जाए कि जो है आर्पियम परिच्ण के प्रिदिपादा कौन थे तो इंफर हो जाएगा रेवेन कौन थे रेवेन निफ्ट कोचन है सीखने के बारे में निम लिकित कतनों में से कौन सा एक सत्य है तो सीखने को समाजिक क्रियां सुवधा देती है निफ्ट कोचन है निम लिकित में से कौन सी एक महतपूर गतिविधी बच्चों को सीखने के लिए सच्छा मनाती है तो इसका एमफरोजा का समवाद जब बच्चे आपस में एक दूसरे से बात करते हैं तो क्या उनको सीखने में कापी हेल्प मिलती है एक दूसरे से बच्चे सीखते हैं इं झाल झाल